हेलो स्टूडेंट, आप सभी का इस चैनल पर स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट 2012 के ओल्ड क्वेश्चन पेपर के बारे में। फ्रेंड, जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे तो वो एग्ज़ाम लिया गया है 2012 में, जिसको हम सॉल्व करेंगे, जिसकी संक्षिप्त जानकारी उत्तर के साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे सीजी टेट के भाग दो हिंदी विषय का, इसको हम सॉल्व करेंगे। इसी प्रकार हम और भी जैसे बाल विकास का, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र है, उसका भी वीडियो अपलोड करेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इस वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अभी जो वीडियो बन रहा है, इस वीडियो में आपको जो सॉल्ट पेपर की बात कर रहे हैं वो आपका काम आएगा क्लास सिक्स टू क्लास एट तक के शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए। इस वीडियो में हम हिंदी के हिंदी के तीस प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो 2012 में आया है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे द्वारा अपलोड वीडियो तुरंत ही वॉच कर सकोगे बिना किसी रुकावट के। तो चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, मेरा कुत्ता काला है, इस वाक्य में काला शब्द है। तो आपको इसमें बताना है कि जो काला शब्द है वह कौन सा वाक्य है। तो पहला ऑप्शन दिया है सर्वनाम, दूसरा दिया है संज्ञा, तीसरा दिया है विशेषण, चौथा दिया है क्रिया। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि वो अपने कुत्ते का रंग बता रहा है, मतलब विशेषता कर रहा है कि हाँ मेरा कुत्ता काला है, तो इसमें विशेषण आपका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो है, कहू रावण कहू रावण रावण जग केते, इस पद में रावण शब्द का प्रयोग क्रमशः हुआ है। तो इसमें ऑप्शन दिया है जातिवाचक संज्ञा एवं व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा है व्यक्तिवाचक संज्ञा एवं व्यक्तिवाचक संज्ञा, तीसरा है व्यक्तिवाचक संज्ञा एवं जातिवाचक संज्ञा और चौथा है जातिवाचक संज्ञा एवं जातिवाचक संज्ञा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, व्यक्तिवाचक संज्ञा एवं जातिवाचक संज्ञा। तो ये हमारा आंसर है। इस प्रकार हम तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। राजा नगर में आए अर्थ के अनुसार यह वाक्य निम्नलिखित में से किस प्रकार के अंतर्गत है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है संकेत सूचक वाक्य, विधानार्थक वाक्य, संकेतनार्थक वाक्य, इच्छा बोध वाक्य। तो इसमें है हमारा उत्तर हो जाएगा आंसर नंबर बी, ये हमारा आंसर है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो है गौरव गाथा इन दोनों शब्दों के बीच में लगा चिन्ह कहलाता है। तो ऑप्शंस है, पहला ऑप्शन दिया लाघव चिन्ह, हंसपद सिंह चिन्ह, योजक चिन्ह, अवतरण चिन्ह। तो आंसर आ जाएगा हमारा option number C, option number C योजक चिन्ह, ये हमारा आंसर है। आगे प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर पांचवा, संस्कृत के मूल शब्द जो हिंदी भाषा में प्रचलित है वे कहलाते हैं। आंसर ऑप्शन है तद्भव, विदेशी शब्द, विदेशी शब्द, तत्सम शब्द, देशक शब्द। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ये आंसर है इसका। संस्कृत के मूल शब्द जो हिंदी भाषा में प्रचलित है वे कहलाते हैं तत्सम। प्रश्न नंबर छठवां देखेंगे, मैं अपना सिर खुजाता हूँ इस वाक्य में है, इसमें बताता है इस वाक्य में क्या है, अकर्मक है, सकर्मक है, अकर्मक सकर्मक दोनों हैं, अकर्मक सकर्मक दोनों नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये सकर्मक है। ठीक है, इस प्रकार क्वेश्चन नंबर छः भी कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सातवां है, प्रधान अध्यापक की बातें सुनकर मैं शर्म के मारे चुप हो गया। जो रेखांकित वाक्य वाक्यांश है, वाक्यांश का भाव किस मुहावरे से, किस मुहावरे से व्यक्त होता है? तो जो ये जो रेखा की है उसको हमें बताना है कि ये किस मुहावरे से व्यक्त होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर बी होगा, अपना सा मुंह लेकर रह गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। आगे दिखाया, आंखें दिखाना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? मतलब जो आंखें दिखाना है वो किस मुहावरा में प्रयुक्त होता है? लज्जित करना, स्वागत करना, सावधान करना, क्रोध से देखना। तो आंसर हो जाएगा क्रोध से देखना। ठीक, अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। पाकिट मार शब्द में समास है। इसमें बताना है कि पाकिट मार जो शब्द है वो कौन से समास के हैं। तो ऑप्शन देख लेते हैं, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास। तो इसमें आ जाएगा तुम्हारा ऑप्शन नंबर बी, ये तुम्हारा ऑप्शन है तत्पुरुष समास। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। कोप शब्द का पर्यायवाची शब्द है। इसमें बताना है जो कोप शब्द है उसका पर्यायवाची शब्द कौन सा है। पहला अवितथ, कृतांत, अमरस, मृपा। तो आंसर हो जाएगा तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी, ये आंसर है, ऑप्शन नंबर सी आंसर है, अमरस। आगे देख लेते हैं, मैं खाना खा चुका तब वह आया। यह वाक्य है सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य या संक्षिप्त वाक्य। वो बोल रहा है मैं खाना खा चुका तब वह आया, तो इसमें तुम्हारा आंसर हो जाएगा मिश्रित वाक्य, ये तुम्हारा आंसर है मिश्रित वाक्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्तनी के दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? तो वर्तनी की दृष्टि से ये द्वंद्व लिखा है, ये द्व इसमें लिखा है द्व, इसमें द्वंद्व लिखा है, इसमें द धन और द लिखा है, इसमें द्वंद्व लिखा है, इसमें भी द्वंद्व। तो आप जानते हो द्वंद्व कैसे लिखा जाता है, तो इसका आंसर नंबर हो जाएगा डी। ठीक, इस प्रकार हम फोर्टी तो मतलब तेरह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा व्यंजन त वर्ग नहीं है? इसमें बताना है कि त का वर्ग कौन सा नहीं है।
तो ऑप्शन दिया है न, म, द, ध, ये ऑप्शन दिया है, तो इसमें आंसर आ जाएगा म, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है, ये इसका आंसर है। अब अगला देख लेते हैं, भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होता है उसे क्या बोलते हैं, मतलब उसे क्या कहते हैं? संयुक्त स्वर, दीर्घ स्वर, संधि स्वर, मूल स्वर। तो इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो भिन्न भिन्न स्वर स्वरों के मेल से बोल रहे हैं तो उसका हो जाएगा संयुक्त स्वर, ये इसका आंसर है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भगवत भक्ति में संधि है। जो भगवत भक्ति उसको अगर संधि करते हैं तो कौन सा संधि बनता है ये बताना है। तो विसर्ग संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि, गुण स्वर संधि। तो इसका आंसर आ जाएगा व्यंजन संधि। ठीक, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिस मूल शब्द में विकार होने से क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं? धातु, क्रिया, मूल धातु, यौगिक धातु। तो आंसर हो जाएगा धातु। हमने परिभाषा पढ़ा है हिंदी में। जिस मूल शब्द में विकार विकार होने से क्रिया बनती है, जिसमें विकार होने से उसमें जो चेंज होता है तो क्रिया बन जाता है। जैसे खेल, उसमें अगर ता लगा देंगे तो खेलता, तो वो क्रिया बनता है। तो उसी प्रकार वो किसका वो हो जाएगा, धातु। अगला देखेंगे सत्रह नंबर का क्वेश्चन, किसी वाक्य के अंश को हम निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? ऑप्शन दिया है पदबंध, पदतल, पद रूप, पदत्राण। तो आप, आपका आंसर हो जाएगा पदबंध। ठीक, अठारह नंबर का क्वेश्चन देखेंगे, निम्नांकित शब्दों में से शब्द बहुव्रीहि समासिक शब्द है। बहुव्रीहि समासिक शब्द आपको बताना है। दशानन, लुप्त पद, प्रप्तोदक, उक्त पशु, उक्तहत पशु। तो आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि में क्या होता है, संख्या का भेद होता है। तो इसमें जो संख्या बता रहा है वो कौन सा हो जाएगा, दशानन। ये दस जीरो वाला ऐसा।
उसके बाद अगला देखते हैं उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अनुकरणीय में लगा प्रत्यय। प्रत्यय बताना है तो आप प्रत्यय जानते हो जो मूल शब्द के पीछे लगता है उसको प्रत्यय बोलते हैं। तो इसमें बताना है अनुकरणीय में कौन सा प्रत्यय है, अनु है, कण, करण है, ई है या ई है, ये आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ई, ये उसका आंसर है। निम्नलिखित वाक्य में एक विराम चिन्ह का लोप है, वह विराम चिन्ह कौन सा है? वाक्य, आप एक ऐसे मनुष्य को खोज कराइए जिसने कभी सुख सॉरी जिसने कभी दुख का नाम ना सुना हो। तो इसमें हमें बताना है जो विराम चिन्ह लोप है, अर्ध विराम चिन्ह, आश्चर्य सूचक चिन्ह, अल्प विराम, पूर्ण विराम, इसमें हमें बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, अल्प विराम, इसमें लोप है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी खाए ना उबरे मोती मानस चुन। इस वाक्य शब्द शक्ति पहचानिए। इसमें ये जो सब वाक्य दिया है इसमें शक्ति को पहचानना है। इसमें जो ऑप्शन दिया है लक्षणा शब्द शक्ति, अमीक्षा शब्द शक्ति, माधुर्य शब्द शक्ति, व्यंजना शब्द शक्ति। तो इसका आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक, इस प्रकार हम क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं। एक अनार सौ बीमार, यह एक वाक्य है, मतलब सॉरी यह एक क्या है बताना है, मुहावरा है, वाक्य है, वाक्यांश है, लोकोक्तियाँ है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका हो जाएगा ये एक लोकी लोकोक्तियाँ है, B, option number B. Question number बाईस का आंसर है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, इस वाक्य में किस लोकोक्तियाँ का प्रयोग होगा? तीर्थों के पंडे पुजारी प्रायः ऐसे यजमानों की खोज में रहते हैं जो खाली स्थान हो। इसमें ऑप्शन दिया है अंधे के नहीं, आंख के अंधे गांठ के पूरे, मा, मान ना मान मैं तेरा मेहमान, गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास, आप काज महाराज। इस ऑप्शन में आपको बताना है कि कौन सा इसका आंसर है। तो इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आँख के अंधे गांठ के पूरे, ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं चौबीस, संज्ञा का वह रूप जिससे क्रिया के आधार का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? करण कारक, संबंध कारक, संप्रदाय कारक, अधिकरण, अधिकरण कारक। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण कारक, ये इसका आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो प्रश्न नंबर जो पचपन से संतावन मतलब पच्चीस से सत्ताईस तक के जो प्रश्न हैं वो अपठित गद्यांश है, जो कुछ इस प्रकार के हैं, आप देख सकते हो। इसको आपको एक बार पढ़ लेना है, उसके बाद जो क्वेश्चन दिए हैं उसको सॉल्व करना है। तो मैं इसको पढ़ चुकी हूँ, तो जो इसका क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर लेती हूँ, आपको आंसर बता देती हूँ। आप एक बार वीडियो को स्टॉप करके स्क्रीनशॉट लेके इसका जो अपठित गद्यांश है वो पढ़ सकते हो। यहाँ पास है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पारिस्थितिक तंत्र या इकोतंत्र का या घटक नहीं है। ऑप्शन दिया है, ऑप्शन नंबर ए दिया है सूर्य का प्रकाश, कार्बनिक पदार्थ, परमाणु ऊर्जा, मौसम। तो इसमें आंसर आ जाएगा आपका परमाणु ऊर्जा, ये इसका इकोतंत्र का घटक नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, पृथ्वी पर उपस्थित समस्त इकोतंत्र को सम-, सम्मिलित रूप से कहते हैं सौरमंडल, जैवमंडल, तारामंडल या इनमें से कोई भी नहीं। तो आपका उत्तर आ जाएगा जैवमंडल। आप एक बार अपठित गद्यांश को पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है जो अपठित गद्यांश ही है, जीवों और उनके पर्यावरण के परंपरा परस्पर क्रियाओं का अध्ययन कहलाता है। जीवों और उनके पर्यावरण के परस्पर क्रियाओं का अध्ययन कहलाता है। यहाँ पर दिया है इकोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, बायोलॉजी, एकोक्रोयोलॉजी। तो यहाँ पास आपका आंसर आ जाएगा इकोलॉजी, ये आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पास अपठित गद्यांश के क्वेश्चन खत्म होते हैं। अब यहाँ पास अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, इसमें आ जाएगा बलाकात का प्रयोग होगा।
बलाघात का प्रयोग होगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पास है श्रवण कौशल में, बोलने के कौशल में, पठन के कौशल में या लेखन के कौशल में। तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बोलने के कौशल में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पढ़ने को दैनिक जीवन की ज़रूरतों से जोड़ना या किस भाषाई कौशल का उद्देश्य है? श्रवण कौशल का, लेखन कौशल का, बोलने के कौशल का या पठन कौशल का? ये हमको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा जो पढ़ने को दैनिक जीवन के ज़रूरतों से जोड़ा जाता है उसको बोला जाता है पठन कौशल का, यह उसका उद्देश्य है। अगला लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लेखन कौशल से संबंधित नहीं है। इसमें हमें बताना है कि लेखन कौशल से क्या संबंधित नहीं है। विषय वस्तु को स्पष्ट व तार्किक रूप से संगठित करना, लेखन को कुशलतापूर्वक लिखना, तीसरा दिया है व्याकरण का सही उपयोग और चौथा दिया है आपका विचारों के बीच संबंध स्थापित न करना। तो ये उसका आंसर हो जाएगा। ये था हमारा 2012 का सीजी टेट का ओल्ड क्वेश्चन पेपर। हिंदी विषय है आपका हिंदी भाग का, जिसके पूरे 30 प्रश्न के उत्तर हमने दे दिए हैं। अगर आप वीडियो में नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके आगे हम और वीडियो डालेंगे तो वो आपको सबसे पहले मिल जाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।